वहीं अगर आप देखें ग्वार, जो एक हॉट कमोडिटी होती हुई नजर आ रही थी पिछले कुछ दिनों में, जिसने सबका रुझान जो है अपनी तरफ खींचा था, अब वो कमोडिटी ऊपरी स्तरों से फिसलती हुई पिछले दो दिनों में दिखाई दे रही है। लगातार तेरह हजार के ऊपर सस्टेन करने वाली ग्वार नीचे फिसल चुकी है। अब हमने इसको ग्यारह हजार के घरों में कारोबार करते हुए देखा, लेकिन आज वापस से बारह हजार के ऊपर guar gum कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल कच्चे तेल में जो तेजी आ रही थी उससे भी कीमतों को काफी सपोर्ट मिलता दिखाई दे रहा था। अब कच्चे तेल की कीमतें ऊपरी स्तरों से लुढ़क चुकी हैं। वहीं ग्वार के अंदर भी ऊपरी स्तरों पर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन अगर हाजिर मंडियों की बात करें तो हाजिर मंडियों में ऐसी कोई भी स्थिति नहीं बनती नजर आ रही कि ग्वार की कीमतें ज्यादा नीचे लुढ़कती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि हाजिर मंडियों में अभी भी मजबूत मांग बनी हुई है और सप्लाई काफी कम है, क्योंकि मंडियों में ग्वार की नई आवक अभी काफी कम देखने को मिली है। पिछले साल कम भाव से किसानों का रुझान इसके अंदर घट गया था, जिसके चलते सोइंग कम हुई और अब प्रोडक्शन भी कम बताया जा रहा है। दो तीन सालों में उत्पादन फिलहाल ग्वार का घटकर आधा रह गया है। चालू सीजन में 35 लाख बोरी उत्पादन होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। जो फार्मर पहले ग्वार के अंदर सोइंग करते थे उनका रुझान अब ग्वार की बजाय मूंगफली और कॉटन में बढ़ चुका है, जिसके चलते ग्वार का प्रोडक्शन कम बताया जा रहा है। तो अब जो सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है ग्वार का फिलहाल तेजी का है और उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में ग्वार के अंदर तेजी बनी रह सकती है और ग्वार साढ़े तेरह हजार से पंद्रह हजार का स्तर भी छूती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि ग्वार के फंडामेंटल अभी काफी सपोर्ट देते हुए नजर आ रहे हैं और डिमांड भी लगातार बढ़ती नजर आ रही है और ट्रेडर्स काफी एक्टिव हैं, निचले स्तरों पर वापस से खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसके चलते उम्मीद की जा रही है कि ग्वार पंद्रह हजार तक के ऊपर के स्तर दिखाती हुई नजर आ सकती है।